हारा कैसी खलेगा संकट हमारा कैने न लेगा तुम ना सुनोगे तो कौन दुनेगा एक बाद ताली बजाके, पीठी मीठी ताली बजाके कुलिकातू नरेशिटी मैं आपकी आवास सुनना जाता हूं पानी है सर से उपर फुसीबत अड़ गई है आज हमको तुमारी जरूरत पड़ गई है अगने हाथ से हाथ पकड़ लो पानोगा ऐसा है तेरा भानोगा ऐसा सकट हमारा कैसे तलेगा सकट हमारा कैसे तलेगा तुमे न सुनोगे तकोर सुनेगा पानी हुचाओ हुचाओ नेमरी की विचाओ यह प्रेभी कि रूंजी इतना आच्छ शिंगार क्यों करवाते हो एक प्रेमी ने पूछा कि रोज इतना अच्छ श्रिंगार क्यों करवाते हो बाबा ने जवाब दिया अरे सुन पगले मैं इतना अच्छ श्रिंगार इसलिए करवाता हूँ ताकि मेरे बेटों को ना लगे कि मैं दुखी हूँ एसा नहीं आप लोगों को दुख होता है अरे आपका 10% जाके उसको दुख होता है ऐसे नहीं आपकी लाइफ में दुख है शाम बाबक कहते हैं कि मेरे प्रेमी को ना लगे कि मैं दुखी हूँ मैं मेरे श्रिंगार के पीछे अपना तुख चुपाता हूँ एक बाद जोड़ दर चाली के जाएट एक दो ठी चाड़ तुम्हारे दर्बे शायद हो बेशा धर्बी आते तुम्हारे दर्बे शायद हो धर्बी आते तुम्हारे दर्बे शायद हमेशा धर्बी आते पागण के मेले में भी जोड़ से नहीं बोल रहे तुम्हारे दर्बे शायद हो धर्बी आते आज पापी आया है शाँ आज पापी आया है शाम का एक अब रादे हम निशना है तेरे नजर में सब है एक समा इसका बना तो आज चलेगा तुम्हे न सुनोगे तो कौन सुनेगा आ गया दर्बे तेरे सुनाई हो जाए आली हो जाओ जैसे मैंने बूला था वैसी आ गया दर्बे तेरे सुनाई हो जाए जित्गी से दुखों की बिदाई हो जाए एक जित्जर किरपाते कर दो पानूगा ऐसा है संकत हमारा के सिट लेगा तुम्हे न सुनोगे तो कान सुनेगा तुम्हे न सुनोगे तो कान सुनेगा तुम्हे न सुनेगा आ गया दर्बे तेरे सुनाई हो जाए जित्गी से दुखों की बिदाई हो जाए एक निजर किरपाते कर दो पानूगा ऐसार तेरा मानूगा ऐसार संकट हमारा कैसी टलीगा तुम्हे न सुनोगे तो कान सुनेगा तुम्हे न सुनोगे तो कोन सुनेगा तुम्हे न सुनोगे तो कोन सुनेगा पुली खाटू नरेश के इतने हाजरी स्विकार करें जेश्री शाम जेश्री राधे अब हमारे बीच मनीश शाम लाडला फरीदाबाद से राम अवतार वर्मा जी एक बड़ ताली हो जाके स्वागत कर विया बहुत बहुत धन्यवाजी प्रत्व गुरुजी को वंदना दितिये आद गणे तृतिये मैं सुमरू शारगा मेरे कंथ करो पर वे ले कर तेरा आसरा करने चला मैं का ए इश्वर रखियो मेरे आज सभाव में लाए बोल खाटू नरेश की जैए मैं कोई प्रोफेशन नहीं हूं बिलकुल शौम से गाता हूं मुझे आज मेरे आखों में आसु आ गए करोना काल से पहले हम जैतो मंडी से पूरे मंडली पूरे मजिशन पूरी मंडी लेकर हम यह आते थे और बाहर चोंतरे पर प्रवीन जी की किरपा हुई वहाँ पर हम किर्टन करते थे हर साल और जब सड़क जाम हो जाती थी तो स्कुरिटी वाले हमें रोकते थे हमें दरवार मंगल करना पड़ता था तो आज यह देखकर बड़ी खुश हुई क्योंकि अरसे बाद मेरा याना हुआ तो इतनी खुशी हुई जी कि बैह आपको बता नहीं सकता सबसे पहले मैं आपसे गुजारिश करूँगा